जय हिंद साथियों, बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आप सभी प्यारे साथियों का BA Semester Wala में। जी हाँ दोस्तों, आज की क्लास बहुत ही शानदार होने वाली है। आज के इस क्लास में हम लोग कवर करेंगे BA 4th semester political science. Paper का नाम है western political thought. आप किसी भी राज्य से हैं, किसी भी यूनिवर्सिटी से हैं भारत के, ठीक है, चाहे उत्तर प्रदेश के, आप इस क्लास को अटेंड कर सकते हैं यदि आपको 4th semester में political science के अंदर सब्जेक्ट है western political thought तब, ठीक है। यह 2023-24 सत्र का पेपर है, अभी मई में ही इसका एग्जाम हुआ है, मई 2024 में, ठीक है। अच्छा, आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस प्रश्न पत्र को आगे ज़रूर शेयर करेंगे व्हाट्सएप पर अपने दोस्तों के साथ, ठीक है, ताकि एग्ज़ाम से पहले वो भी देख ले पेपर का पैटर्न कैसा होता है, एग्ज़ाम में प्रश्न कैसे आते हैं। और इसमें दोस्तों 75 प्रश्न पूछे गए थे, ठीक है। लगभग लगभग आपके इसमें से कम से कम ऐसे होंगे जो 20 से 30 प्रश्न ऐसे होते हैं इसके बीच में जो हर साल रिपीटेड होते हैं। तो समझ लीजिए, मान के चलिए आपके 30 प्रश्न तो एकदम तैयार है, बाकी आपको तैयार करने की आवश्यकता है, ठीक है। चलें, और आपसे रिक्वेस्ट है, ठीक है, देखिए 30-30 कभी-कभी ऐसा होता है 40-40 प्रश्न आपके रिपीटेड हो जाते हैं, ठीक है, तो ध्यान रखेंगे। आप चैनल पर पहली बार आए हैं या फिर पुराने हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, आप लोग सपोर्ट करिए मुझे, ठीक है। चले, पहला प्रश्न क्या है, देखिए मैं आपको कंटेंट प्रोवाइड करा रहा हूँ तो ये आपकी जिम्मेदारी है, आप मुझे सपोर्ट करें। तो 4th semester वाले जो भी छात्र छात्राएँ हैं सपोर्ट जरूर करें साथी, ठीक है। चलें, पहला प्रश्न आपका देखते हैं क्या पूछा गया है, सामाजिक समझौता पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? तो यह हाब्स के द्वारा लिखी गई है, सामाजिक समझौता पुस्तक हाब्स के द्वारा, ठीक है, ए ऑप्शन करेक्ट है आपका। दूसरा प्रश्न पूछा गया है, जीन जैक्स रूसो का जन्म हुआ था, इनका जन्म हुआ था 28 जून, अ, 1712 ईस्वी में, ठीक है, 28 जून 1712 ईस्वी, बी ऑप्शन करेक्ट है आपका दूसरे का। देखिए बिल्कुल भी आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, घबराने की ज़रूरत नहीं है, जितने भी प्रश्न हैं ये सभी देख लीजिएगा, ठीक है। हो सकता है आपका 66 नंबर वाला प्रश्न पूछ दे, आपका 68 नंबर वाला प्रश्न आपके एग्जाम में आए, तो जब आप पूरा देखेंगे नहीं भैया तो बाद में पछताने से कुछ नहीं होता है, ठीक है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप पूरा देखेंगे, समय निकाल कर जरूर देखें। चलिए मैं जल्दी जल्दी कराने का प्रयास करूंगा। तीसरा प्रश्न है, एमिल पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? तो यह रूसो के द्वारा लिखी गई थी, सी ऑप्शन करेक्ट है। चौथा प्रश्न आपका पूछा गया है, किसने लोकतंत्र की पहचान भीड़ तंत्र से की? तो अरस्तु ने लोकतंत्र की पहचान भीड़ तंत्र से की है, बी ऑप्शन आपका करेक्ट है। चलिए प्रश्न नंबर 5 देखेंगे आपका क्या पूछा गया है, उपयोगितावाद में नैतिकता के तत्व का समावेश किया, किसने किया था? जॉन बेंथम ने, ठीक है, ए ऑप्शन करेक्ट है आपका।
देखिए मैं इस तरह से नहीं पढ़ाऊंगा, हाब्स, जॉन लॉक, रूसो, ऐसे आपका समय बर्बाद होगा, ठीक है। मैं डायरेक्ट बताऊंगा, मुझे उम्मीद है आपको अच्छी तरीके से समझ में आएगा और लॉन्ग टर्म तक याद रहेगा, ठीक है। परीक्षा में बैठेंगे, जैसे आप पढ़ेंगे आपको उत्तर तुरंत मिलेगा, ठीक है। चलिए छठा प्रश्न है, मनुष्य स्वतंत्र पैदा हुआ है किंतु सर्वत्र जंजीरों में जकड़ा हुआ है, यह किसका कथन है? तो यह रूसो का कथन है, सी ऑप्शन करेक्ट है आपका। चलिए सातवां प्रश्न आपका पूछा है, स्त्रियों का साम्यवाद का सिद्धांत किसने दिया? स्त्रियों का साम्यवाद का सिद्धांत प्लेटो ने दिया है, ये ऑप्शन करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर आठ पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? बताइए कौन सा सुमेलित नहीं है? तो जॉन बोंदा फ्रांस के थे, ठीक है, जॉन लॉक इंग्लैंड के थे, लेनिन रूस के थे, रूसो इटली के नहीं थे भैया, डी ऑप्शन आपका क्या है, इनकरेक्ट है। रूसो कहाँ के थे ये भी कमेंट बॉक्स में बताइएगा। जब आप कमेंट करते हैं तो वो आपको हमेशा के लिए याद हो जाता है, ध्यान रखिएगा इस बात को, ठीक है। इसलिए मैं कहता हूँ कि आप लोग कमेंट करिए। प्रश्न नंबर नौ आपका क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? इन चारों में से आपके तीन ऑप्शन जो हैं गलत हैं, केवल एक ऑप्शन आपका सही है। देखेंगे बोंदा एक बहुलवादी था, ये आपका क्या है, ये आपका इनकरेक्ट है, ठीक है, गलत है। रूसो एक समझौतावादी था, बिल्कुल करेक्ट है आपका, दूसरा ही ऑप्शन करेक्ट है, ये दोनों भी आपके गलत हो जाएंगे, ठीक है, बी ऑप्शन आपका करेक्ट है। चलिए दस नंबर प्रश्न देखेंगे साथियों हम लोग क्या है, प्रत्येक राज्य अपने द्वारा व्यवस्थित किए जाने वाले अधिकारों से जाना जाता है, यह कथन किससे संबंधित है? तो यह कथन है एच लास्की का, डी ऑप्शन करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर ग्यारह क्या पूछा गया है आपका, व्यक्तियों के कार्यों को किसने स्वसंबंधी तथा पर संबंधी कार्यों में विभाजित किया है? तो ये जे एस मिल ने, ठीक है, जे एस मिल ने व्यक्तियों के कार्यों को स्वसंबंधी तथा पर संबंधी कार्यों में विभाजित किया है। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है भैया, ठीक है, जे एस मिल ध्यान रखेंगे। चलिए प्रश्न नंबर बारह क्या, बहुत ही शानदार तरीके से साथियों ध्यान रखिएगा, ये सभी प्रश्न आपके एग्जाम में आने वाले हैं, ठीक है। बारह नंबर प्रश्न क्या है, उदारवाद का पिता किसे कहा जाता है? उदारवाद का पिता जॉन लॉक को कहा जाता है, सी ऑप्शन करेक्ट है आपका। जल्दी जल्दी देखने का प्रयास करेंगे। प्रश्न नंबर तेरह क्या है, लोक कल्याणकारी राज्य की तरफ ध्यान आकर्षित करने वाला, ठीक है, ध्यान आकर्षित करने वाले प्रथम आधुनिक विचारक कौन थे? हेराल्ड लास्की थे, बी ऑप्शन करेक्ट है आपका तेरह का। चले प्रश्न नंबर चौदह क्या पूछा गया है आपका, the city of God नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो इस पुस्तक के लेखक हैं भैया Saint Augustine, A option correct है चौदह का।
प्रश्न नंबर पंद्रह क्या पूछा गया है, जॉन लॉक के अनुसार सरकार का सर्वोत्तम स्वरूप क्या है? तो लॉक के अनुसार सरकार का स्वर, सर्वोत्तम स्वरूप होता है सीमित राजतंत्र। ठीक है, सी ऑप्शन करेक्ट है आपका। चले आगे बढ़ते हैं। सोलह नंबर प्रश्न क्या है आपका, कौन 1688 की अंग्रेजी क्रांति को सही ठहराने का प्रयास करते हैं? तो जो जॉन लॉक हैं यह 1688 की अंग्रेजी क्रांति को सही ठहराने का प्रयास करते हैं। बी ऑप्शन करेक्ट है आपका। सत्रह नंबर प्रश्न क्या पूछा गया है, रोजा लग्जमबर्ग राजनीतिक विचारधारा से जुड़े हुए थे। उदारवाद, मार्क्सवाद, कंजर्वेशन या अराजकतावाद से जुड़े थे? तो ये मार्क्सवाद से जुड़े हुए थे। ठीक है, रोजा लग्जमबर्ग जो थे भैया ये राजनीतिक विचारधारा, किस राजनीतिक विचारधारा? तो मार्क्सवादी राजनीतिक विचारधारा से जुड़े थे। बी ऑप्शन करेक्ट है। प्रश्न नंबर 18 में आपका पूछा गया है, अन्ना आरेंट का अधिनायकवाद का विश्लेषण किस प्रमुख कृति में दिया गया है? द ओरिजिन ऑफ टोटलिटेरियनिज्म में दिया गया है। सी ऑप्शन करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर 19 क्या पूछा गया है, राजा को शेर के समान साहसी और लोमड़ी के समान चालाक होना चाहिए, यह किसका विचार है? तो यह विचार है मैकियावेली का। डी ऑप्शन करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर 20 पूछा गया है, रूसो की सामान्य इच्छा की अवधारणा का तात्पर्य है समुदाय के सामूहिक हित से। डी ऑप्शन करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर 21 क्या पूछा गया है, बहुत ही ध्यानपूर्वक देखेंगे, अतिरिक्त मूल्य की अवधारणा किसने दी? तो कार्ल मार्क्स ने दी है। ठीक है, सी ऑप्शन करेक्ट है। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अतिरिक्त मूल्य की अवधारणा किसने दी है भैया? कार्ल मार्क्स ने। प्रश्न नंबर 22 क्या है, द कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो का प्रकाशन कब हुआ था? इसका प्रकाशन 1848 में हुआ था। द कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो किसने लिखा है? कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा। यह भी आपके एग्जाम में 100% एकदम पूछता है, द कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो किसने लिखा है। ठीक है, चले प्रश्न नंबर 23 क्या पूछा गया है, द प्रिंस नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो इस पुस्तक के लेखक हैं मैकियावेली। बी ऑप्शन करेक्ट है। देखिए स्टेटमेंट और बुक्स जितने भी हैं ये आपके हर एग्जाम में हर कॉलेज में पूछे जाते हैं, ध्यान रखिएगा। 24 नंबर प्रश्न है, अपनी पुस्तक द एक्यूमुलेशन ऑफ कैपिटल में पूंजीवाद के पतन की भविष्यवाणी किसने की है? तो इसकी पूंजीवाद की पतन की भविष्यवाणी रोजा लग्जमबर्ग ने की है। ए ऑप्शन करेक्ट है आपका 24 का। चलिए 25 नंबर प्रश्न क्या पूछा है, इनमें से कौन सी पुस्तक कार्ल मार्क्स द्वारा नहीं लिखी गई है?
The communist manifesto ये आपका किसके द्वारा लिखा गया है? कार्ल मार्क्स के द्वारा। देखिए मुझे पता था लेकिन मैंने बताया नहीं, यहाँ पर आपको पता चल गया, ठीक है। The communist manifesto ये बहुत ही फेमस पुस्तक है, ये हर साल पूछता है। प्रकाशन 1848 में किसने लिखा है? कार्ल मार्क्स ने लिखा है। दास कैपिटल भी कार्ल मार्क्स ने ही लिखा है। द पॉवर्टी ऑफ फिलोसॉफी ये भी कार्ल मार्क्स ने लिखा है। द रिपब्लिक भैया कार्ल मार्क्स ने नहीं लिखा है, ठीक है। डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। चलें द और ये, ये बताइएगा द रिपब्लिक पुस्तक किसने लिखी है? वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये भी हर साल आपके एग्जाम में आता है, ठीक है। चलिए 26 नंबर प्रश्न है, डी कोर्सेज के लेखक कौन है? डी कोर्सेज के लेखक मैकियावेली हैं, ये ऑप्शन करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर 27 क्या पूछा गया है, बहुत ही ध्यानपूर्वक देखिएगा। The laws के लेखक हैं अरस्तु हैं, मैकियावेली हैं या प्लेटो हैं? इनमें से कोई भी नहीं the laws के लेखक हैं। The laws के लेखक कौन है? मॉन्टेस्क्यू हैं, ठीक है, ध्यान रखेंगे मॉन्टेस्क्यू। कौन है भैया? मॉन्टेस्क्यू the laws के लेखक हैं। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, कोई नहीं। आगे बढ़ते हैं, 28 नंबर प्रश्न आपका क्या पूछा गया है, दास कैपिटल के लेखक कौन है? हीगल है, कार्ल मार्क्स है, लेनिन है या फिर माओ है? तो दास कैपिटल के लेखक कार्ल मार्क्स है, बी ऑप्शन करेक्ट है। यह भी 100% हर साल पूछा जाता है, ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, 29 नंबर प्रश्न आपका देखते क्या पूछा गया है, उपयोगितावादी विचारधारा के संस्थापक कौन थे? तो इसके विचारधारा के संस्थापक हैं जेरोमी बेंथम, ठीक है। उपयोगिता विचार, उपयोगितावादी विचारधारा के संस्थापक जेरोमी बेंथम। चले 30 नंबर प्रश्न आपका पूछा गया है, सुम्मा थियोलॉजिका एक प्रसिद्ध पुस्तक है। सुम्मा थियोलॉजिका जो प्रसिद्ध पुस्तक है यह थॉमस एक्विनास का है, डी ऑप्शन करेक्ट है आपका। चले 31 नंबर प्रश्न देखेंगे हमारा क्या पूछा गया है, किसने कहा, ठीक है, इन चारों में से किसने कहा था जहां कानून नहीं वहां स्वतंत्रता नहीं? तो यह कहे थे जॉन लॉक, ठीक है, बी ऑप्शन आपका करेक्ट है। प्रश्न नंबर 32 देखेंगे क्या पूछा है, लेवियाथन पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? लेवियाथन पुस्तक हॉब्स के द्वारा लिखी गई, ये ऑप्शन करेक्ट है, ये भी हर साल पूछता है, ठीक है। लेवियाथन जो पुस्तक है ये भी बहुत ही फेमस पुस्तक है, ये ऑप्शन करेक्ट है। प्रश्न नंबर 33 आपका क्या पूछा गया है, ए थ्योरी ऑफ जस्टिस के लेखक हैं। ए थ्योरी ऑफ जस्टिस के लेखक हैं जॉन रॉल्स, बी ऑप्शन आपका करेक्ट है 33 का। चले 34 नंबर प्रश्न आपको क्या पूछा गया है, वैज्ञानिक समाजवाद के प्रतिपादक कौन थे? वैज्ञानिक समाजवाद के प्रतिपादक कार्ल मार्क्स हैं भैया, ए ऑप्शन करेक्ट है 34 का। प्रश्न नंबर 35 आपका क्या पूछा गया है, रूस में साम्यवादी क्रांति किस वर्ष में हुई? रूस में साम्यवादी क्रांति जो हुई थी 1917 में हुई थी, ए ऑप्शन करेक्ट है 35 का।
चलिए प्रश्न नंबर 36 क्या पूछा गया है आपका, इच्छा न की शक्ति राज्य का आधार है। ठीक है, इच्छा न की शक्ति राज्य का आधार है, यह किसका कथन है? तो जॉन लॉक का कथन है, डी ऑप्शन करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर 37 क्या पूछा गया है, लास्की ने कौन सी पुस्तक लिखी है? लास्की ने लिखी है a grammar of politics, D option आपका करेक्ट है 37 का। प्रश्न नंबर 38 क्या है, निम्नलिखित में से कौन प्राकृतिक अधिकारों के सिद्धांत का प्रतिपादक है? तो जॉन लॉक जो है भैया ये आपके प्राकृतिक अधिकारों के सिद्धांत के प्रतिपादक हैं, ए ऑप्शन करेक्ट है 38 का। प्रश्न नंबर 39 क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से किस राजनीतिक चिंतन ने कहा है कि तलवार के बिना, तलवार के बिना संविदाएं केवल शब्द हैं और उनसे मनुष्यों को सुरक्षित करने की शक्ति नहीं है? तो ये कहे थे हॉब्स ने। ठीक है, बी ऑप्शन करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर 40 क्या पूछा गया है आपका, 40 नंबर प्रश्न पूछा है, किसने तर्क दिया कि लोकतंत्र और पूंजीवाद एक साथ नहीं चल सकते? तो यह मार्क्सवादी विचारधारा है। ठीक है, ध्यान रखेंगे, ये ऑप्शन करेक्ट है आपका। 41 नंबर प्रश्न पूछा गया है, जर्मन आदर्शवादी कौन थे? जर्मन आदर्शवादी हेगल थे, बी ऑप्शन करेक्ट है आपका 41 का। चलिए प्रश्न नंबर 42 क्या पूछा गया है आपका, फिलोसॉफी ऑफ राइट्स 1831 किसके द्वारा लिखी गई? तो यह हेगल के द्वारा लिखी गई है, डी ऑप्शन करेक्ट है आपका 42 का। चलिए प्रश्न नंबर 43 पूछा गया है, 43 नंबर, स्वतंत्रता के सकारात्मक सिद्धांत की वकालत किसके द्वारा की गई थी? तो टी एच ग्रीन के द्वारा की गई थी, सी ऑप्शन करेक्ट है आपका 43 का। चलिए प्रश्न नंबर 44 क्या पूछा गया भैया, मार्क्स यानी जो कार्ल मार्क्स हैं, कार्ल मार्क्स के साथ कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो किसने लिखी? कार्ल मार्क्स के साथ कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो एंजल्स ने लिखी थी, सी ऑप्शन करेक्ट है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ठीक है, देखिए जो कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो है इसके बारे में कम से कम आपको 3 बार पूछ चुका है। ठीक है, ध्यान रखिएगा, कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट ये टॉपिक है, कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो ये जो पुस्तक है ये। ठीक है, ध्यान रखेंगे, कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो से ध्यान से पढ़ लेंगे। प्रश्न नंबर 45 क्या पूछा गया है, जे एस मिल द्वारा लिखित पुस्तक है। जे एस मिल द्वारा लिखित कौन सी पुस्तक है? ऑन लिबर्टी जे एस मिल द्वारा लिखी गई है, ए ऑप्शन करेक्ट है फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव का। प्रश्न नंबर 46 क्या है, बेंथम ने सिद्धांत का समर्थन किया। किस सिद्धांत का समर्थन ज-, अ, बेंथम ने किया भैया? तो नीतिगत अधिकार का जो, अ, नीतिगत अधिकार है इसका समर्थन बेंथम ने किया है। ठीक है, डी ऑप्शन करेक्ट है आपका।
प्रश्न नंबर सैंतालीस है, फ्रेगमेंट्स ऑफ गवर्नमेंट पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? जेरोमी बेंथम के द्वारा लिखी गई है। डी ऑप्शन करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर अड़तालीस क्या पूछा गया है, किसने न्याय को समान लोगों के साथ समान व्यवहार करने और असमानों के साथ असमान व्यवहार करने के रूप में परिभाषित किया है? तो यह अरस्तु ने किया है। डी ऑप्शन आपका करेक्ट है। चलिए प्रश्न नंबर 49 क्या है, प्लेटो ने अकादमी की स्थापना की। प्लेटो ने अकादमी की स्थापना तीन सौ सत्तासी ईसा पूर्व में की थी। सी ऑप्शन करेक्ट आपका 49 का। चलिए प्रश्न नंबर 50 क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से किसने यह तर्क प्रस्तुत किया कि न्याय सामाजिक संस्थाओं का सर्वप्रथम गुण है? तो यह जॉन राल्स ने, ठीक है, जॉन राल्स ने प्रस्तुत किया था कि न्याय सामाजिक संस्थाओं का सर्वप्रथम गुण है। ठीक है, डी ऑप्शन करेक्ट है आपका। चलिए प्रश्न नंबर इक्यावन क्या पूछा गया है, सुकरात का शिष्य कौन था? सुकरात के शिष्य थे प्लेटो। ठीक है, बी ऑप्शन आपका करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर बावन देखते हैं आपको क्या पूछा गया है, अरस्तु ने अपना स्कूल खोला जिसे किस नाम से जाना जाता था? तो अरस्तु ने जो स्कूल खोला था इसका नाम था लीसियन। ठीक है, ये ऑप्शन आपका करेक्ट है। अगला प्रश्न देखेंगे 53 नंबर क्या पूछा गया है, राजनीति विज्ञान का पिता किसे कहा जाता है? राजनीति विज्ञान का पिता अरस्तु को कहा जाता है। बी ऑप्शन आपका राइट आंसर है। प्रश्न नंबर 54 अब चौवन नंबर प्रश्न क्या पूछा गया है, राजनीतिक दर्शन का पिता किसे कहा जाता है? तो प्लेटो को राजनीतिक दर्शन का पिता कहा जाता है। ए ऑप्शन आपका राइट है। पचपन नंबर प्रश्न पूछा है भैया, पुस्तक रिपब्लिक के लेखक कौन थे? तो रिपब्लिक के लेखक प्लेटो हैं। ठीक है, सी ऑप्शन करेक्ट है पचपन नंबर का। प्रश्न नंबर छप्पन क्या पूछा गया है, किसे इतिहास में प्रथम फास्टिस कहा जाता है? इतिहास में प्रथम फास्टिस प्लेटो को कहा जाता है। डी ऑप्शन करेक्ट है आपका। चलिए संतावन नंबर प्रश्न क्या है, एथेंस में अकादमी की स्थापना किसने की? एथेंस में अकादमी की स्थापना प्लेटो ने की थी। बी ऑप्शन करेक्ट है संतावन का। प्रश्न नंबर अंठावन क्या पूछा गया है, अरस्तु के अनुसार क्रांति का मूल कारण क्या है? अरस्तु के अनुसार क्रांति का मूल कारण है असमानता का अनुभूति। बी ऑप्शन करेक्ट है अंठावन का। प्रश्न नंबर उनसठ क्या है, पोलिस शब्द का संबंध किससे है? पोलिस शब्द का संबंध नगर राज्य से होता है। डी ऑप्शन करेक्ट है आपका, सिटी स्टेट से होता है। ठीक है, चले प्रश्न नंबर साठ क्या पूछा गया है, दार्शनिक राजा का सिद्धांत किसने दिया? तो प्लेटो ने दार्शनिक राजा का सिद्धांत दिया है। बी ऑप्शन आपका करेक्ट है। प्रश्न नंबर इकसठ क्या है, इनमें से कौन सी पुस्तक थॉमस हॉब्स द्वारा लिखी गई है? थॉमस हॉब्स के द्वारा लेवियाथन पुस्तक लिखी गई है। सी ऑप्शन करेक्ट है आपका।
प्रश्न नंबर बासठ क्या पूछा गया है आपका, निम्नलिखित में से ये किसने कहा था कि राज्य जीवन के लिए अस्तित्व में आता है और शुभ जीवन के लिए बना रहता है? यह अरस्तु ने कहा था। बी ऑप्शन करेक्ट है आपका। चलिए प्रश्न नंबर सिक्सटी थ्री क्या है, तिरसठ नंबर, कौन सा राजनीतिक विचारक उच्च शिक्षित नागरिकों के लिए बहुल मतदान की वकालत करता है? तो यह जे एस मिल, ठीक है, जे एस मिल करते हैं भैया। डी ऑप्शन आपका करेक्ट है। देखिए बहुत ध्यानपूर्वक देख लीजिएगा, ठीक है। बहुल मतदान, बहुल मतदान की वकालत कौन करता है? जे एस मिल। ध्यान रखिएगा, आप पूरा नहीं याद रखते हैं तो इतना याद रखिए, ठीक है। बहुल मत, बहुल मतदान की वकालत जे एस मिल। चौंसठ नंबर प्रश्न आपको क्या पूछा गया है, लेखकों और पुस्तकों का निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सुमेलित है? कौन सा एक युग्म सुमेलित है भैया, ध्यानपूर्वक देखना पड़ेगा। जॉन लॉक लेवियाथन पुस्तक लिखे हैं, बिल्कुल। J S Mill representative government, ये आपका इनकरेक्ट है भैया, ठीक है, बी ऑप्शन आपका इनकरेक्ट है। चले प्रश्न नंबर पैंसठ क्या है, व्यक्ति स्वयं में अपने मन और शरीर पर प्रभुता संपन्न है, यह निम्नलिखित में से किसका कथन है? तो ये कथन है आपका जे एस मिल का। ए ऑप्शन करेक्ट है आपका पैंसठ का। चलिए छाछठ नंबर प्रश्न क्या पूछा गया है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? सही सुमेलित कौन सा नहीं है? जे लॉक प्राकृतिक अधिकार, बिल्कुल। जे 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 जेरोमी बेंथम, ठीक है, विधिक अधिकार, ये भी करेक्ट है आपका। हीगेल सांस्कृतिक अधिकार, ये आपका इनकरेक्ट है क्योंकि ये स्वतंत्रता के अधिकार से संबंधित है, ठीक है। सी ऑप्शन आपका क्या है, सुमेलित नहीं है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। प्रश्न नंबर सड़सठ क्या है, निम्नलिखित में से यह किसने कहा था कि राज्य धरती पर ईश्वर का अवतरण है? तो डब्ल्यू एफ हेगेल ने कहा था। बी ऑप्शन करेक्ट है आपका। चलिए प्रश्न नंबर अड़सठ क्या पूछा गया है, राज्य की प्रकृति एवं कार्यों की उदारवादी अवधारणा का सर्वोत्तम प्रतिपादन किसकी रचनाओं में पाया जाता है? तो यह जॉन लॉक की रचनाओं में पाया जाता है। ए ऑप्शन करेक्ट है अड़सठ का। प्रश्न नंबर उनहत्तर क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से किसने राज्य के कार्य के संबंध में बाधाओं को बाधित करना उक्ति का प्रयोग किया है? तो यह किए कौन, किसने किया भैया? तो हीगेल ने किया है। उनहत्तर का सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। चलिए सत्तर नंबर प्रश्न क्या है, हाब्स व्यक्ति को संप्रभु की अवज्ञा करने का अधिकार देता है, तो अन्याय को दूर करने के लिए। सी ऑप्शन आपका करेक्ट है।
प्रश्न नंबर इकहत्तर है, अधिकारों के वैधानिक सिद्धांत का समर्थन करने का श्रेय है किसको है? ला, जॉन लॉक को है। ए ऑप्शन करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर बहत्तर क्या पूछा गया है? राजनीतिक स्वतंत्रता आर्थिक स्वतंत्रता के अभाव में एक भ्रम है, यह किसका कथन है? यह कथन है जॉन लॉक का। सी ऑप्शन आपका करेक्ट है। प्रश्न नंबर तिहत्तर क्या पूछा गया है? इतिहास की भौतिकवादी व्याख्या के माध्यम से मार्क्स स्पष्ट करना चाहते हैं कि, कार्ल मार्क्स स्पष्ट करना चाहते हैं कि क्या स्पष्ट करना चाहते हैं? उत्पादन की पद्धति इतिहास की गति निर्धारित करती है। डी ऑप्शन आपका करेक्ट है तिहत्तर का। चले आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर चौहत्तर क्या पूछा गया भैया? प्लेटो के अनुसार आत्मा के गुण हैं, विवेक गुण है, साहस गुण है, तृष्णा गुण है, बताइए। तो ये सभी क्या हैं? ये सभी गुण आपके प्लेटो के अनुसार आत्मा के गुण हैं, विवेक, साहस और तृष्णा। चले प्रश्न नंबर आपका पचहत्तर क्या पूछा गया है? सामाजिक समझौता सिद्धांत के प्रवर्तकों के अनुसार राज्य एक क्या है? राज्य एक प्राकृतिक संस्था है। ठीक है, बी ऑप्शन आपका करेक्ट है। उम्मीद है साथियों आपको जानकारी अच्छी लगी होगी, क्लास अच्छा लगा होगा। प्लीज़ इस प्रश्न पत्र को आगे जरूर शेयर करेंगे, ये आपकी जिम्मेदारी है और आपसे रिक्वेस्ट भी है। ठीक है, जल्दी मिलते हैं आपके नेक्स्ट मॉडल पेपर में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।